श्री शिवाय नमस्ते ओम दोस्तों, आज की video में जानेंगे कि मृत्यु तिथि आप जानते हैं तो आप किस तरह से श्राद्ध निकाल सकते हैं। बिल्कुल इजी तरीका मैं इसमें बताऊंगी। अगर आप श्राद्ध की तिथि नहीं भी जानते हैं तो कौन सी तिथि को आपको अपने जो वो है परिजनों का श्राद्ध करना है, सभी चीज़ें मैं इजीली आपको बताऊंगी किस तरह से करना है। दोस्तों पहले बता देती हूँ कि श्राद्ध पक्ष जो है शुरू हो गए हैं और आपको बहुत ज़्यादा श्राद्ध पक्ष में बहुत सी चीज़ें माननी है। सारी video मेरे चैनल पे आ जाएंगी, आप ज़रूर देख लीजिएगा क्या क्या करना है। श्राद्ध के दिन से ही आप जो दिया होता है दक्षिणमुखी दिया, वो ज़रूर जलाएं। दक्षिण दिशा की तरफ एक दिया करके आपको ज़रूर जलाना चाहिए। जो पंद्रह दिन सोलह दिन हमारे जो श्राद्ध चलते हैं, इसमें हमारे पितृ किसी आस से आते हैं पृथ्वी पर कि हमारे जो जन है वो किस हालत में है, क्या है, ये सब देखने आते हैं। अगर आप उनका अच्छे से आदर सत्कार करेंगे, रोज़ उनके लिए रोटियां निकालेंगे, रोज़ उनका आह्वान करेंगे, तो आपसे पितृ हमेशा खुश रहते हैं। कहते हैं कि आपके जितने भी कुल होते हैं ना, वो हमेशा सुखी रहते हैं अगर आप पितृ पक्ष में अच्छे से श्राद्ध का तर्पण करते हैं तो आपके कभी भी जो कुल हैं में जो परेशानी आने वाली होती है वो कभी भी नहीं आती हैं। इससे धन, यश, मान, सम्मान, वैभव सब मिलता है पितृपक्ष में अगर आप पितरों को मनाते हैं। अगर रुष्ट कर देते हैं तो आपका कहते हैं ना सर्वनाश हो जाता है हर तरह से। शादी विवाह में रुकावट आ रही है, संतान में की संतान नहीं हो रही है, सब ये जो होता है पितरों के नाखुश होने की वजह से होता है। तो पितृ पक्ष में आपको मैं सारी video डालती रहूँगी, आप अपडेट देखते रहना, शेयर भी करूँगी मैं वीडियोज़ को कि किस किस तरह से आपको अपने पितरों को मनाना है, जो आपके पितृ खुश होकर जाएं, नाचते हुए जाएं और आपको आशीर्वाद देते हुए जाएं। तो इस इस video के माध्यम से मैं सारी चीज़ें आपको पूरी कवर्ड बताऊंगी। जैसे कि आपके घर में कोई मेहमान आता है तो आप क्या करते हैं, उनका आदर सत्कार करते हैं। तो बस हमारे पितृ भी यही चाहते हैं कि हम पृथ्वी पर आए हैं, पंद्रह सोलह दिन ज़्यादा दिन नहीं होते हैं, पंद्रह सोलह दिन अगर आप विशेष पूजा करते हैं, जैसे कहते हैं कि शॉपिंग मत करो, आ, कोई शुभ कार्य मत करो, तो इसमें कोई मनाही नहीं होती है। लेकिन क्यों मनाही होती है ये भी बता देती हूँ। इसलिए होती है कि आप सारा जो ध्यान है, आपका जो अट्रैक्शन है ना, वो पितरों की तरफ ही हो, इसलिए जो शुभ कार्य होते हैं वो बंद कर दिए जाते हैं। जो शॉपिंग है वो बंद कर दी जाती है कि कपड़े मत पहनो, नए कपड़े मत पहनो। तो आपका सारा अट्रैक्शन जो होना चाहिए अपने पितरों के लिए, इसलिए ये चीज़ें बंद कर दी गई हैं। अब आपको क्या करना है, पितरों को अच्छे से मनाना है। आपको खाने की चीज़ें जो आपके पितरों को पसंद थी, ये नहीं कि पितरों को हमारे नॉन वेज पसंद था तो नॉन वेज हम निकाल ले हैं, या बियर वगैरह पसंद थी तो ये पिला रहे हैं, ऐसे कुछ नहीं करना है। इन तामसिक चीज़ों का प्रयोग जो है श्राद्ध पे नहीं करना है। आपको नॉर्मल ही श्राद्ध का खाना बनाना है। छोले जैसे होते हैं ये नहीं बनाए जाते, राजमा नहीं बनाया जाता, तो इस दिन छोले राजमा वगैरह नहीं बनाए। तो पहला श्राद्ध कैसे करना है, जिनकी मृत्यु किसी भी माह के शुक्ल पक्ष कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा तिथि के दिन होती है तो उनका श्राद्ध जो होता है दोस्तों प्रतिपदा के दिन ही करा जाता है। तो आपको अच्छे से बता दूं कि जैसे कि आपके जो पितर हैं वो प्रतिपदा के दिन अगर मरे हैं तो उनका श्राद्ध प्रतिपदा के दिन मनाए। दूसरा जो श्राद्ध है, जिन पूर्वजों की मृत्यु किसी भी महीने के शुक्ल पक्ष या कृष्ण पक्ष की द्वितीय तिथि को होती है तो उनका श्राद्ध द्वितीय तिथि को। और तीसरा श्राद्ध में जिनकी मृत्यु कृष्ण पक्ष या शुक्ल पक्ष की तृतीय तिथि के दिन होती है तो उनका तृतीय तिथि को। और मैं डिटेल में अभी समझाऊंगी आपको। और जिनकी चतुर्थी को होती है तो उनको चतुर्थी के दिन ही श्राद्ध किया जाता है। कैलकुलेशन मैं आपको अच्छे से सिखाऊंगी video में किस तरह से निकाल सकते हैं। और जो मृत्यु अविवाहिता के रूप में हो जाती है तो उनका पंचमी के कुंवारे जो होते हैं उनका पंचमी पे मनाना श्रेष्ठ माना गया है। और जो छठा श्राद्ध होता है वो षष्ठी तिथि के दिन जो मृत्यु होती है तो षष्ठी तिथि निकाल सकते हैं। सातवां श्राद्ध जो होता है शुक्ल पक्ष या कृष्ण पक्ष की सप्तमी तिथि पे हुए तो सप्तमी तिथि को श्राद्ध करेंगे आप। और जिनकी मृत्यु पूर्णिमा पर हुई है या फिर अष्टमी या द्वादशी पे हुई है तो उसमें अष्टमी के दिन। नवमी में माता की मृत्यु की तिथि का जो श्राद्ध होता है नवमी पर उनका श्राद्ध करना चाहिए माँ का। इससे कष्टों से मुक्ति मिलती है महिलाओं को। अगर महिलाओं की मृत्यु तिथि याद नहीं है अपने माँ की आपको तो नवमी पर ज़रूर करें। श्राद्ध की तिथि जिस दसवीं में आपको जिसकी तिथि वो है वो करना है। ऐसे लोग जो संन्यास लिए हुए हुए होते हैं उनका एकादशी को करना है। मान लो आपके पिता ने संन्यास ले रखा है तो आप पितृपक्ष की द्वादशी तिथि को कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा जैसे कि त्रयोदशी तिथि को श्राद्ध के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि बच्चों का श्राद्ध करते हैं, उसमें त्रयोदशी पर जो बच्चे मर जाते हैं छोटे छोटे। और चौदस पे अकाल मृत्यु वाले होते हैं, जैसे आँख से जल रहे हैं, शास्त्रों से विषपान कर लिया, दुर्घटना में मर गए, तो उनका चौदस के दिन करा जाता है। और मावस पे दोस्तों किसी का भी आपको याद नहीं है कि हमारे पितरों की तिथि याद नहीं है, आपको कुछ भी याद नहीं आ रहा कि कब मरे थे, तो आपको सर्वपितृ अमावस पर कर देना है। इस दिन मतलब पितरों को विदा भी करा जाता है मावस के दिन। तो यहाँ मैंने डेट लिस्ट लिख दी है आपको, पितृ जो श्राद्ध हैं उसके अच्छे से देख लीजिएगा आप कैसे कैसे श्राद्ध करने हैं। कैलकुलेशन में नॉर्मली आपको बता देती हूँ किस तरह से निकालनी है। आप गूगल पे जाना, गूगल पे आप जो भी आपकी मदर की डेट हो उस डेट को डाल देना, डेट बोल देना, जैसे इकतीस नवंबर 2024 में क्या वार था, क्या वो था, तो उसमें आ जाएगा कि कृष्ण पक्ष की द्वितीय तिथि थी तो द्वितीय तिथि ले लेना आप, तो द्वितीय तिथि ले लेना आप, तो आपको समझ में आ जाएगा कि द्वितीय तिथि को ये मरे हैं तो द्वितीय का ही श्राद्ध होगा। अब मान लो आपके जो वो थे मेंबर घर के, वो चतुर्दशी को मरे थे। आपने गूगल पे डाला कि इकतीस मई 2024 में क्या वार था, तो आपको पता लग जाएगी, क्योंकि कैलेंडर तो इतना पुराना मिलने का नहीं है। आप गूगल पे डाल के पूछें कि इकतीस मई 2024 को क्या वार था और क्या वो था, तिथि थी, तो उसमें आ जाएगा चूँकि चौदस तिथि थी तो चौदस को ही श्राद्ध करना है, बस इतना ही करना है। और आपको अगर नहीं समझ में आ रहा है तो आप मुझसे कमेंट में पूछ लीजिएगा कि हमारे जो घर वाले हैं उनका श्राद्ध किस तिथि को कर सकते हैं, तो मैं कमेंट के द्वारा भी आपको बता दूंगी। आपको निकालने की भी ज़रूरत नहीं है, मैं आपको निकाल के दूंगी, आप कमेंट में पूछ सकते हैं। और श्राद्ध अच्छे से मनाइए जिससे आपके परिवार में खुशियां ही खुशियां रहें। और video सारी ज़रूर देखिएगा जिससे आपको सारी जानकारी मिल सके।